गुड इवनिंग स्टूलेंट्स और आज की इस वीडियो में हम कवर अप करने वाले हैं Letter to the Editor तो यह जो Letter to the Editor है यह आपके exam point of view से बहुत ही important होता है चाहे आप class 8th में हो या class 10th board में हो या फिर 12th board में हो आपके question paper में Letter to the Editor रहेगा ही रहेगा और यह बहुत ही important भी होता है तो आज की इस वीडियो के माध्यम से हम cover up करेंगे Letter to the Editor तो चली बिना देर की वीडियो को start करते हैं Hopefully यह वीडियो आप लोगों को समझ में आ जाएगी और आपको यह वीडियो पसंद भी आएगी अगर आपको आज की वीडियो helpful लगती हो तो प्लीज इस वीडियो को आप लोग लाइक ज़रूर कीजेगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस ज़रूर कीजेगा चली स्टुडेंट्स बिना टाइम को गवाय हुए वीडियो को start करते हैं तो आज की इस वीडियो में हम cover up करने वाले हैं letter to the editor ठीक है और हमारा topic है deteriorating living standard ठीक है यहाँ पर आप देख सकते हैं deteriorating living standard question paper जभी भी आपको मिलेगा तो यह question आपका 8 नंबर का रहेगा ठीक है आपको अब लिखा रहेगा कि write a letter to the editor on the topic of this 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 ठीक है तो एक बार आप format समझ जाओगे तो आप कोई से भी subject पर आप लिख पाओगे letter to the editor ठीक है मैं class 8 students के बात कर रहे हूं 10th वालों के बात कर रहे हूं 12th वालों के बात कर रहे हूं ठीक है तो यहाँ पर question दिया गया है हमारा कि write a letter to the editor of a magazine expressions New Delhi on the deterioration in the standard of living in your city give suggestion for the improvement sign Yosif as PMR ठीक है question एक बार ही हमने पढ़ लिया question आपको समझ में आ भी गया होगा ठीक है question नहीं समझ में आया आएगा आपको question पेपर में तो आप question को दुबारा से पढ़ोगे तो आपको question समझ में आ जाएगा ठीक है चली इस question को हम लोग attempt करते हैं तो सबसे पहले हम top में लिखेंगे address यहाँ पे जो है आपको यहाँ पे address लिखना है ठीक है यहाँ पे हम mention करेंगे 15A model town Delhi ठीक है एपरिल जो भी आपका current date होगा आज का वो आपको यहाँ पे लिखना है जो भी current date है वो आप यहाँ पे लिखेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है editor का पूरा address ठीक है समझ में आया आप लोगों को उसके बाद यहाँ पर आप लिखेंगे sir ठीक है यहाँ पे आपको कभी भी respected नहीं लगाना है respected sir या respected madam क्योंकि यह grammatically error होता है जब आपकी किसी को sir या madam बोल रहे होते हो तो आप obviously उनको respect ही दे रहे होते हो तो obviously आपको यहाँ पे sir ही लिखना है dear sir या respected sir लिखने की ज़रूरत नहीं है ठीक है अब हम यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पे हम mention करेंगे हमारा जो भी subject है वो तो हमारा subject आता है deteriorating standard of living in the capital city ठीक है तो आपको यह मिल सकता है कि आपको 500 words में लिखना है 250 words में लिखना है 1000 words में लिखना है तो words का आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि हमको इतने words में ही लिखना है ऐसा नहीं है कि 500 शब्द में आपको लिखने के लिखने के लिए बोला गया है आप 800 शब्द में लिख दोगे तो आपको 5 number extra मिल जाएगा नहीं ठीक है तो मैं ये concept आप लोगों को पहले तो बिल्कुल clear कर देना चाहती हूं अब हम लिखना start करते हैं तो हम सबसे पहले start करेंगे through the column of your reputed magazine I wish to express my views on the deteriorating standard of living in the capital city of Delhi जभी भी आप letter to the editor लिखेंगे तो एक चीज दिमाग में गाठ बांद करके रख लीजे कि आप लिखेंगे through the column of your reputed magazine I express my views of the deteriorating standard of living in the capital city ठीक है ये जो है रहा through the column of your steamed newspaper ये चीज बहुत ही important रखता है ठीक है ये line तो पहला हुएगा ही हुएगा हमेशा याद रखियेगा through the column of your reputed magazine I wish to express my views on the deteriorating standard of living in the capital city of the Delhi ठीक है अब बाद आती है what does the standard of living actually mean does it mean possessing expensive goods of comfort and beauty living in posh bungalows or the overall decent peaceful living condition including health and hygiene pollution free environment and above all are a value based society आपके लिए एक peaceful तरीके से रहना एक अच्छे environment में रहना अपना health और hygiene का ध्यान रखना अच्छा standard of living है या फिर bungla बंगला दिखा करके अच्छा living है तो इस चीज के बारे में आप ये चीज निजानकारी प्रदान करेंगे फिर अप लेखेंगे considering all these the living condition in the Delhi are really appalling ठीक है dumps of the garbage, heavy traffic, congestion on the roads growing atmospheric pollution high level of noise pollution overcrowding at the public places etc तो जो चीज अपने दिल्ली में आपने फेस कर रहे हो वो चीज आपको यहां पे मेंशन कर देनी है जैसे कि पहले तो चीज आ जाएगी कि dumps of the garbage क्योंकि अपने दिल्ली में बाड़ा बहुत ज़्यादा हो चुका है जहां जहां देखोगे तब को कूड़ा का चीज नजर आएगा फिर heavy traffic, traffic बहुत ज़्यादा हो गया है फिर उसके congestion on the roads roads फिर काफी ज़्यादा congestion आपको देखने को मिलेगा atmospheric pollution बहुत ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि अपने देखोगे वहाँ पे तो condition सही नहीं है atmosphere का उसके बाद high level of noise pollution noise pollution बहुत सारा हो गया है फिर overcrowding हो गया है public places पे कहीं अगर आप घूमने को जाते हो तो आपको मतलब जितना समय जाने आने में और आप घूमने में लगता है उससे दूगना time आपको लग जाएगा या आपको कभी school जाना है office जाना है तो आपको मतलब पहले के comparison में जादा वक्त लगता है क्योंकि वहाँ पे crowd बहुत जादा हो गया है तो अपनी जो भी तकलीफ या अपनी जो भी problem face कर रहे हो वो सारी चीज़े आपको यहाँ पे mention करनी है फिर उसके बाद हम लिखेंगे through ample light of the deteriorating in the people's standard of living our lungs are hungry for fresh air and green belts यानि कि इतना यहाँ पे pollution हो गया है कि हमारे जो lungs है वो बिलकुल भूखे हो गये है एक fresh air के लिए और green belts के लिए मतलब कि यहाँ पे pollution बहुत जादा हो गया है the large number of immigrants from other states to Delhi put tremendous pressure on the resources of the city the housing problem is growing rapidly with the lack of civic MNTs the life is so busy that there is little interaction among the neighbors hurry and worry is what best describe the lives in the capital city with growing consumerism and the rising prices the disparity between rich and poor is increasing day by day ठीक है तो यह सारे चीज़ है अपनी जो है वो आप यहापे mention करेंगे something judicious needs to be done to the remedy this situation more green belts and silence zones to be created यानि कि इन सभी चीज़ों से बचने के लिए एक healthy life जीने के लिए जादा से जादा silence zone बनाने चाहिए और पेड़ पौधे लगाने चाहिए है ना फिल लिखेंगे the unrestricted inflow of people to Delhi should also be checked only then the standard of living can improve मतलब कि यहाँ पर बताया जा रहा है कि अगर जादा से जादा मतलब green belts बनेंगे यानि कि पेड़ पौधे लगाया जाएंगे silent zones बनेगा तो हमारे लिए काफी peaceful रहेगा हम शांती से रह पाएंगे क्योंकि जादा बड़ा-बड़ा monument बना लेने से जादा जादा बड़ा-बड़ा घर बना लेने से infrastructure बना लेने से कोई यह नहीं हो जाता है कि एक अच्छा way of living है हमको उसके लिए peaceful जगा भी चाहिए होता है तो यह सब चीज हम लिखेंगे फिर लिखेंगे only then the standard of living can be improved उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है yours truly PMR और अपना नाम तो मुझे उमीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी इसी के साथ जैहन बंदे मात्रम